सब्सक्राइब करें मेरे इस YouTube चैनल को और दबाएं बेल आइकन, जिससे आप पाएंगे और महत्वपूर्ण एवं रोचक जानकारियाँ और मेरे सारे नए वीडियोस। नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं एवं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों, आज मैं आप सबको इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा, जिसमें सर्वप्रथम यहाँ पर फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त करूंगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आते हैं आपकी फिंगर की लेंथ के विषय में। तो फिंगर की लेंथ पूरे पाम के कंपेरिजन में यहाँ पर शॉर्ट है, जो बहुत फास्ट डिसीजन मेकिंग को, जल्दबाजी और हड़बड़ी को और बहुत जल्दी एक्शन ले लेने की गतिविधि को व्यक्त करता है। आपके माइंड में जैसे ही कोई थॉट आएगा, आपकी नेक्स्ट प्रतिक्रिया यही रहेगी कि कैसे उसको कर दें। प्लानिंग वगैरह या बाकी के जो बीच की प्रोसेसर है वो सब आपसे नहीं होगा और डायरेक्ट एक्शन ले लेंगे तो यही रहेगा कि बहुत सारे काम आपसे ऐसे होंगे जो कि लोगों को अचंभित भी कर देंगे कैसे आपने कर दिया, और बहुत सारे काम ऐसे भी रहेंगे जिसमें आपको भी पछताना पड़ जाए कि मैंने क्यों इतना जल्दी ये काम कर दिया। तो इस कारण से कहीं ना कहीं लॉस है। तो एनालिटिकल पर्सनैलिटी को थोड़ा और ज़्यादा इम्प्रूव करना पड़ता है। अदरवाइज़ देखें, लिटिल फिंगर की लेंथ थोड़ी शॉर्ट है क्योंकि थर्ड फिंगर के फर्स्ट पोर तक नहीं पहुंची, तो कम्युनिकेशन स्किल थोड़ा सा अफेक्टेड रहता है। जैसे अपोजिट जेंडर के प्रति थोड़ा सा, या फिर स्ट्रेंजर के सामने एक प्रकार की हिचकिचाहट, प्रॉपरली कनेक्शन बिठाने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगना, स्टेज फियर या रूल्स रेगुलेशन डिसिप्लिन होता है, या रिप्रेजेंटेशन प्रॉपरली ना हो पाना, तो ये इस कारण से देखने को मिलता है। अदरवाइज देखें तो फर्स्ट फिंगर की लेंथ आपकी ज़्यादा अच्छी है, तो ये गुरु की क्वालिटीज़ को इंडिकेट करता है। ये यहाँ पर एक प्रकार के good leadership quality, good teaching qualities को बताता है। इसका कोई नाता यहाँ पर कम्युनिकेशन से नहीं है, लेकिन अगर आप किसी को अगर समझाने पे आए कोई बात तो बहुत डीपली उसको एनालिसिस करके बता देंगे, समझा देंगे। तो ये किसी समूह का अच्छे नेतृत्व के योगों को बताता है और अच्छे नॉलेज को भी इंडिकेट करता है कि लाइफ में आपके पास ज्ञान अच्छा रहेगा और थोड़ा जो है आपके अंदर सेल्फ रिस्पेक्ट भी ज़्यादा रहने वाला है। इसके अलावा देखें तो फिंगर के बीच में गैप्स मेंटेन हो रहे हैं, जो एक प्रकार के इंडिपेंडेंट नेचर और अप्रोच को इंडिकेट करता है। तो कहीं ना कहीं आप किसी के अंडर में रह करके कंफर्टेबल नहीं होते, आपके मन के अकॉर्डिंगली और इंडिपेंडेंट रहना आपको ज़्यादा यहाँ पर जो है पसंद रहेगा। इसके अलावा फिंगर के ऊपर सीधी खड़ी रेखा है, यानी ये फ्रेंडली नेचर को इंडिकेट करता है। आप हर परिस्थिति और माहौल में ढल जाने वाले इंसान हैं और हर प्रकार के व्यक्तित्व वाले लोगों के साथ आपके संबंध मधुर रहने वाले हैं। एडजस्टमेंट आपका रिलेशन का ईजिली हो जाता है, थोड़े बहुत उतार चढ़ाव रहता है, लेकिन फ्रेंडली नेचर है तो इस कारण से कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती है। थंब यहाँ पर आपका सशक्त है तो थोड़ा ज़िद्दीपन और किसी बात पर अड़ जाना इस प्रकार का नेचर रहता है। ज़्यादा आप कॉम्प्रोमाइज़ जो है करना ज़्यादा पसंद नहीं करते या ज़्यादा चेंजेस करना पसंद नहीं करते। थंब जब सशक्त होती है तो व्यक्तित्व जो रहता है व्यक्ति का वो निखर के लोगों के सामने आता है।
इसके अलावा पाम के यहाँ पर साइज़ के विषय में चर्चा करने से पहले जो यहाँ पर यव का साइन है वो बहुत ज़्यादा शुभ होता है, क्योंकि ये इंट्यूशन को इंक्रीज़ करता है, सिक्स सेंस को बढ़ाता है। तो जैसे कि अगर आप मेडिटेशन करें या फिर धर्म कर्म के कार्यों में ज़्यादा अगर जुड़ें तो आपके अंदर एक प्रकार की एबिलिटी इंक्रीज़ होगी जो कि आपको कहीं ना कहीं प्रिडिक्ट अच्छा करवा सकती है। बहुत मर्तबा ऐसा होता है कि आपके मुंह से कुछ ऐसी बातें निकलती हैं जो सच बैठ जाती हैं, सपने ऐसे देख लेते हैं जो सच हो जाते हैं। तो ये इसलिए इसका जो है ये इंट्यूशन के हिसाब से बहुत बेस्ट साइन माना गया है। और सेकंड जो पर्व है इसकी लेंथ आपकी अच्छी है, तो ये एक प्रकार के लॉजिकल नेचर को भी बताता है। लॉजिक आप कहीं ना कहीं अच्छा लगाते हैं। और पाम के साइज़ के विषय में यहाँ पर आपकी बात करें तो स्क्वेरिश हैंड है। इसका मीनिंग ये रहता है कि कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा मेहनती किस्म का व्यक्ति तो आपका यहाँ दिख रहा है। हार्ड वर्किंग नेचर के साथ साथ खाली बैठना आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं रहेगा, कुछ ना कुछ वर्क करते रहना या अपने आप को बिजी रखे रहना, ये नेचर है आपका। कोई भी काम करने के लिए इंस्पिरेशन मोटिवेशन आपके अंदर अच्छा रहेगा। एक, एक पत्ता तक गिरेगा तो भी आप उससे कुछ ना कुछ सीखेंगे, ये आपका व्यक्तित्व है। प्लानिंग्स थोड़ी सी कम रहती है, एक्शन ज़्यादा आप जल्दी ले लेते हैं, ये यहाँ पर भी देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर एक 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 पर्वत कर सभी पर्वत रेखाओं के बारे में आपको अवगत कराते हैं। तो गुरु का क्षेत्र अच्छा उभरा हुआ है। जब गुरु का क्षेत्र अच्छा उभरा हुआ हुआ होता है तो पारिवारिक सुख अच्छा मिलता है, सेल्फ रिस्पेक्ट व्यक्ति के अंदर ज़्यादा रहता है और थोड़ा सा इस कारण से जैसे ईगो जल्दी हर्ट हो जाने वाला भी हल्का सा देखने को मिलता है। इसके अलावा यहाँ पर जो आड़ी रेखा है यह अध्यात्म के प्रति रुचि को भी बताता है। एक प्रकार का दयालुपन आपके अंदर रहेगा, दयालु किस्म का नेचर है। दूसरों का दुख दर्द ना देख पाना और खुद से जितना हो सकता है सहयोग प्रदान करना, ये एक प्रकार का आपका नेचर है। तो कहीं ना कहीं सोशल वर्क भी आप करेंगे और जो भी आपका धर्म कास्ट रिलीजन है उसमें दान पुण्य आदान प्रदान ये सारे काम भी आप करेंगे। एक से ज़्यादा माध्यमों से आपकी अर्निंग भी यहाँ पर शो हो रही है और एक प्रकार का स्क्वायरिश शाइन भी है जो कि अच्छे प्रॉपर्टी को और सक्सेसफुल मैरिड लाइफ को भी यहाँ पर इंडिकेट करता है। तो गुरु यहाँ पर आपका अच्छा है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। सैटर्न माउंट यहाँ यानी शनि पर्वत आपका दबा हुआ है, तो इस कारण से कार्यों में विलंब देखने को मिलता है। आपके काम ईजिली नहीं बनेंगे, थोड़ा सा देरी और थोड़ी सी बाधा कहीं ना कहीं आपको देखने को मिलेगी ही। भाग्य रेखा का भी असर इसी प्रकार से है कि यहाँ भाग्य रेखा आपकी निकली हुई है, फिर रुक गई, उसके बाद चंद्र के क्षेत्र से निकली, फिर माइंड लाइन के पहले रुक गई, एक और सहयोगी रेखा, ये आपकी माइंड लाइन ही है बेसिकली प्रॉपरली, और फिर यहाँ पर भी भाग्य रेखा आकर के फिर रुक गई है। तो भाग्य रेखा जब बार बार रुकती है या फिर इस प्रकार से टूटती है तो इस कारण से काम कहीं ना कहीं अधूरे छोड़ जाते हैं या बीच में ही छोड़ना पड़ जाता है या कुछ भी ऐसा योग बनता है कि प्रॉपर रिजल्ट किसी भी चीज़ का देखने को बहुत कम मिलता है। तो इसलिए शनि के उपाय करना ज़्यादा ज़रूरी, इसके कारण फेट इम्प्रूव हो और कोई भी जैसे रिजल्ट चाहिए लाइफ में तो प्रॉपर रिजल्ट मिले, ऐसा बीच में आधा छूटने वाला काम या बार बार परिवर्तन वाला काम ना हो।
अदरवाइज़ यहाँ शनि पर गौर करें तो शनि पर एक पॉजिटिव साइन यही है कि यहाँ स्क्वायर का साइन है जो कि बेसिकली आपको एक्सीडेंट से बचाएगा। इसके अलावा आपके शनि के क्षेत्र के बाद सूर्य पर आते हैं तो सूर्य का क्षेत्र भी थोड़ा सा दब गया तो ये आत्मविश्वास में थोड़ी सी कमी को व्यक्त करता है। आत्मसम्मान अच्छा है, आत्मविश्वास में यहाँ थोड़ी सी इस कारण से कमी आ जाती है और यहाँ एक प्रकार से आपका स्टार का टाइप ऑफ फॉर्मेशन क्रिएट हो रहा है। स्टार टाइप फॉर्मेशन के कारण नेम फेम के चांसेस बहुत अच्छे हो जाते हैं। बर्थ के बाद आपके फैमिली में फादर की कंडीशन में सुधार देखने को मिला होगा या फैमिली कंडीशन में बेसिकली सुधार होता है। और जब स्टार का साइन सूर्य के क्षेत्र पर होता है तो जन्म स्थान से दूर बेसिकली नेम फेम मिलता है और हर प्रकार की अरमान, शौक, सारी चीज़ें पूरी होती हैं, क्योंकि ये एक प्रकार के यश के योगों को बताता है। यश यानी सक्सेस होने के योगों को। अब जो भी आपका ड्रीम है उसमें आप हो जाएंगे क्योंकि सूर्य यहाँ पर सपोर्ट में है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ रेखाएं और जुड़ रही हैं, एक रेखा ने काटा भी है तो ये पिता से रिलेशन खासकर थोड़े से अनबन या थोड़ी सी दूरी मतभेद को भी इंडिकेट करता है वैचारिक, क्योंकि क्रॉस है तो वो भी अपना साइन देगा ही। और यहाँ पर बात करें आपके मरकरी माउंट की तो ये यहाँ पर जो है कम एरिया ले रहा है, तो ये यहाँ पर अगेन यही इंडिकेट करता है कि कहीं ना कहीं आप बहुत सारी बातों को मन में ही दबाए रखते हैं। अदरवाइज बात करें हृदय रेखा की तो हृदय रेखा के अंत में गोपुच की आकृति बनना एक प्रकार के सेवाभावी किस्म के व्यक्तित्व को बताता है, साथ ही साथ गुड ह्यूमर को बताता है, सेंस ऑफ ह्यूमर को। हंसमुख हास्य कवि, परिस्थितियों को हैंडल कर लेना या अपने आप को एडजस्ट कर लेना, ये सारे योग भी आपके अंदर रहेंगे। हृदय रेखा में आपके जो मैं बात कर रहा था तो हृदय रेखा में ये है कि आपके हृदय रेखा एक प्रकार की प्रोमिनेंट लाइन से नहीं चल रहा है, इसमें बारीक बारीक जो है चेंजेस बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। और जब हृदय रेखा में इस प्रकार के चेंजेस देखने को मिले तो ये यही इंडिकेट करता है कि व्यक्ति के इमोशंस और फीलिंग्स में कहीं ना कहीं बार बार चेंजेस आते रहेंगे। तो एक प्रकार का मूड स्विंग का आपको प्रॉब्लम या इशू रह सकता है। यहाँ पर एक रेखा मंगल पर भी गई हुई है तो ये थोड़े एग्रेशन को भी इंडिकेट करता है। तो स्टार्टिंग लाइफ में थोड़ा एग्रेसिव पर्सनैलिटी आपका देखने को मिल रहा है। इसके बाद यहाँ पर गुरु से जो इसकी कनेक्टिव हुई है तो ये एक प्रकार की इमोशनल नेचर को भी बताता है। तो मिक्स नेचर है, इमोशंस पे भी ज़्यादा कंट्रोल नहीं हो पाता, एंगर पे भी आपका ज़्यादा कंट्रोल नहीं हो पाता, लगे हाथ दोनों निकलना ही है समय समय पर। इमोशनल नेचर थोड़ा सा आपको ज़्यादा सेंटी करेगा और लोगों पर भरोसा जल्दी करवाएगा। और नीचे की ओर आने वाली रेखा यही है कि इमोशनल सेटबैक है, तो थोड़ा कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेशन दूसरों से ज़्यादा होना या धोखे मिलने के योग इस कारण से थोड़े ज़्यादा होते हैं। तो पैसा किसी को देते हैं उधार तो मिल पाना थोड़ा सा उसमें डिफ़िकल्ट हो जाता है। अदरवाइज़ हार्ट रिलेटेड एक जो है आइलैंड बना हुआ है जो कि आपको कहीं ना कहीं यहाँ पर अप्रोक्सीमेटली 42 से 45 के बीच में थोड़ा सा हेल्थ रिलेटेड ट्रबल आ सकती है।
इसके बाद बात करें आपके माइंड लाइन के विषय में, तो माइंड लाइन का फ्लो यहाँ पर एक प्रकार से ये भी इंडिपेंडेंट चल रहा है और एक शाखा एकदम यहाँ पर चंद्र पर चल गई है और एक शाखा सीधे जा रही है। चंद्र पर जाने के कारण ये एक प्रकार के डीप थिंकिंग कैपेसिटी को बताता है। आपके अंदर इमेजिनेशन बहुत अच्छी है, डे ड्रीमर टाइप का नेचर आपका यहाँ पर शो हो रहा है और हर बात के जड़ तक जाना ये भी आपको पसंद रहेगा। अगर माइंड का प्रॉपरली यूज़ हुआ, डायरेक्शन अगर आपका इमेजिनेशन का या इतना डीप एनालिसिस का सही हुआ तो पॉजिटिव रिजल्ट्स आएंगे। लेकिन अगर बेफिजूल की बातों में या किसी ऐसी किसी भी नेगेटिव चीज़ में अगर आपने डीपली एनालिसिस कर लिया, वही दिमाग में चल रहा है, क्योंकि आपके मन में यही रहता है, कोई बात आई दिमाग में वो घूमते रहेगा, चलते रहेगा। एक शाखा सीधे भी गई हुई है तो ये आपको एक प्रकार से एडजस्ट कर देगी, तो इस कारण से प्रैक्टिकलिटी भी थोड़ी सी आपके अंदर समय समय पर बढ़ेगी, लॉजिक भी लगा करके सॉल्यूशन ढूंढ सकते हैं। तो ये एक प्रकार का मिक्स नेचर यहाँ पर बताता है, जिसके कारण व्यक्ति स्ट्रेट फॉरवर्ड भी कहीं कहीं जगहों पे हो जाता है, नहीं तो कहीं कहीं जगह पे बहुत ज़्यादा इमोशनल होकर डीप थिंकिंग भी हो जाती है। यहाँ पर life line पर आपके आते हैं तो life line का गुरु से कनेक्टिविटी होने के कारण आपका लाइफ में एम्बिशन बहुत ज़्यादा है। एम्बिशियस पर्सनैलिटी होने के कारण स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, रॉयल्टी ये दिन प्रतिदिन बढ़ते रहती है और कहीं ना कहीं अपने सुख सुविधाओं पे, अपने फैमिली के ऊपर, अपने खुद के ऊपर आपका फोकस आपके लाइफ में ज़्यादा रहेगा। यही रीज़न है कि life line में स्ट्रेस आपके कम नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो है रेखाएं प्रोग्रेस लाइन निरंतर निकली जा रही है। इसका मीनिंग ये रहता है कि आप अपने खुद के प्रयासों से लाइफ में बहुत आगे बढ़ेंगे और अपने सारे ड्रीम्स, इच्छा, अरमानों को पूरा कर पाएंगे खुद के बलबूते पर, खुद के एफर्ट्स के अकॉर्डिंगली। क्योंकि ये सेल्फ मेड लक लाइन है जो यही व्यक्त करता है कि समय समय पर जब जो जब जब आपको नीड रहेगी आप प्रयत्न करेंगे और आपको सफलता मिल जाएगी। तो शनि इतना भी ज़्यादा ख़राब नहीं है, लेकिन एक बाहरी भाग्य की चर्चा करें तो उसके लिए वो सही नहीं है। अदरवाइज़ आप खुद के एफर्ट से प्रोग्रेस अच्छा कर पाएंगे। यहाँ पर शुक्र से भी झुकाव लेकर के रेखा आई है, गार्जियन एंजल लाइन भी चल रही है, तो दूसरों का सहयोग भी आपके जीवन में अच्छा रहेगा। जब जब आपको नीड रहेगी, स्पाउस हो गए, उनके घर वाले हो गए, या बाहरी दुनिया कोई भी आपका सगा संबंधी होगा, सहयोग आपको भरपूर मिलने वाला रहेगा। अब यहाँ पर जो मेन पॉइंट है जिस पे आपको गौर करना है वो है यहाँ पर आपकी राहु रेखा। ये जितनी भी रेखा यहाँ काट रही हैं इतनी सारी, ये सारी की सारी राहु रेखा और कुछ रेखाएं यहाँ पर निकल के सूर्य को भी काटते चल गई है। तो ये जब राहु रेखा काटती है तो ये आपके बीमार, भ्रमित होने के योगों को, लॉसेस को और भी इससे अन्य प्रकार के स्ट्रेसेस को व्यक्त करता है। तो ये स्टार्ट कब से हो रहा है? ये स्टार्ट हो रहा है आपको 29 के एज से, 32, 34, 35 एज समथिंग, 37, 39 और यहाँ पर जो लास्ट वाला है वो 42 के एज के समथिंग में है। तो ये जो एजेस रहे हैं, कहीं ना कहीं इन एजेस में आपने एक्सपीरियंसेस बहुत ज़्यादा किए होंगे, उतार चढ़ाव जो रहा था जीवन में, तो इस कारण से व्यक्ति सीखता बहुत है और बहुत सारे मतलब आंख पे जो पट्टी रहती है वो भी खुलता है।
तो ये योग था, आपको ज़्यादा नुकसान इसलिए नहीं हुआ है कि आपके हाथ में सहयोगी रेखा है। सहयोगी रेखा होती है, सूर्य पर स्टार टाइप ऑफ फॉर्मेशन होता है और गुरु जब प्रोमिनेंट होता है तो इनके योगों के कारण एक प्रकार का शक्ति हमेशा साथ रहती है जो कि आपको कहीं ना कहीं हेल्प करती रहती है। लोगों के द्वारा करवा देगी या ऐसे ही कोई बला टल जाएगी, वो सारे योग होते हैं। बहुत दफ़ा ऐसा भी होता है कि कोई अननोन पर्सन आकर के हेल्प कर जाता है, बे कोई कांटेक्ट नहीं है, इवन नाम भी नहीं पता रहेगा, लेकिन अपना काम वो कर जाएगा। तो ये योग इस कारण से होते हैं। शुक्र माउंट डेवलप्ड अच्छा है आपका, तो ये हर प्रकार की सुख सुविधाओं को बताता है और अच्छे खर्चीलेपन को भी व्यक्त करता है। यहाँ पर सीधी खड़ी रेखा होना बहुत शुभ होता है क्योंकि ये अच्छे अपॉर्चुनिटीज़ को, सक्सेस को बताता है, लेकिन जो आड़ी रेखा है वो थोड़ा सा कलेश को व्यक्त करता है। तो इस कारण से थोड़े ये अननेसेसरी वरीज को बता रहा है सबसे पहले, यानी अनावश्यक चिंताएं जो कि आपको फैमिली लाइफ से रिलेटेड, मनी से रिलेटेड रह सकती है। ये अननेसेसरी वरीज को कंट्रोल करने के लिए मेडिटेशन सबसे रामबाण उपाय है और जितना हो सके अगेन ओवर थिंकिंग और नेगेटिव थिंकिंग से अपने आप को बचाए रखें। इसके अलावा यहाँ पर आपके जो life line है इसका फ्लो अच्छा है और यहाँ पर ये बाहर की ओर ज़्यादा जा रही है, तो ये बर्थ प्लेस से दूर जाने के योगों को, यात्रा बहुत ज़्यादा होने के योगों को भी यहाँ पर व्यक्त करता है। तो ट्रैवलिंग में आपकी कोई कमी नहीं रहेगी और अंदरूनी मंगल यहाँ पर नॉर्मल है, बाहरी मंगल अच्छा व्यक्त जो है उभरा हुआ है, तो मानसिक रूप से ज़्यादा मजबूत रहेंगे, शारीरिक रूप से थोड़ा सा आपको उतार चढ़ाव रह सकता है। चंद्र के क्षेत्र की बात करें तो यहाँ पर आपकी स्क्वायर का साइन है, तो ये भी बर्थ प्लेस से दूर खुद की प्रॉपर्टी होने के योगों को व्यक्त करता है। स्टार टाइप की फॉर्मेशन भी कुल मिलाकर के पॉजिटिव रिजल्ट्स देती है, लेकिन यहाँ पर इतनी ज़्यादा आड़ी रेखा होना मन के विचलित होने के योगों को, एंजाइटी को, बेचैनी को भी व्यक्त करता है। इसके अलावा यहाँ पर हल्की हल्की शाखाओं में यहाँ पर आपके मरकरी लाइन निकली हुई है जो जिसका काम है हेल्थ में इम्प्रूवमेंट करना और बिजनेस की तरफ थोड़ा सा रुझान को ज़्यादा बढ़ाना। लेकिन कोई भी ऐसा प्रॉपर money triangle हाथ में नहीं है जो ये बता दे कि पैसा आपके पास रुकेगा या बचेगा। पैसा आएगा खूब, लेकिन रुकना नहीं है। तो ओवरऑल देखा जाए तो लाइफ में आपके जो सहूलियत आएगी या फिर जो सेटिस्फेक्शन वाला लम्हा जो स्टार्ट होगा वो 42 के एज के बाद में ही होने वाला है। तो यह थी कुछ महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ से रिलेटेड। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों को उत्तर मिल गया हो। कोई और अगर रह गया हो तो ज़रूर पूछें। तब तक आपका बहुत बहुत धन्यवाद।